असलाव लेखूम गाइज मेरा नाम है सानिया तो आपको मैं अजन्डे मसाले की रेसिपी बताऊंगी तो सबसे पहले हम अंडा बॉयल कर लेंगे अच्छे से तीन कांदे तीन टामाटर मिर्ची दस बारा और कोतमीर थोड़ी लेंगे कांदे को अच्छे से चॉप कर लिए तामाटर मिर्ची कोतमीर को पिस लिए अच्छे से और में थोड़ी दर मसाले लिए gleichen तेज पता जीरा राय काली मिरी देख सकते हो आप में में मसाले यूँ अब मैंस में मसाला दालूंगी थोड़ा तो देख सकते हो टू टेबल स्पून लाल मिर्ची, वन टेबल स्पून हल्दी, तू टेबल स्पून धनिया, वन टेबल स्पून अंडा मसाला कि अंडा मसाला बहुत टेस्टरी रितस ले ली अगरम मसाली अब अंडे को अधर से मैं कट करूँगी कि कि अंदर अच्छी से जब मैं फ्राय करूँगी तो अच्छी से फ्राय होई अब मैंने तपेली रख दी एक छोटी फास्ट करके रखेंगे थोड़ा सी ओईल डाली इ अच्छी से अच्छी से फ्राय कर लोंगी झाले होई तॉलंटे फ्राय हो गये है अब यह हैं थो आगे मोग टेल स्पोन तेल दालें हैं और जो मसाली तेम अब उन्सक्राइल चोपश रहुए त्समी आम कांद्य तालें उत्तर टेस्ट आता है कान्दे को अच्छे से हम हलकर ब्राउन कर लेंगे अब इसमें डालेंगे हम वन टेबल स्पूल अज्रक लसंग का पैस मेरे पास रेडी मेट ना इसले मैंने रेडी मेट डाली अब चाहे तो ग्रैड में पीश सकते हो टामाटर के साथ अच्छे से इसको हिला देंगे हम यह अच्छे से पक गया तो इसमें जो मसाले पीशे से टामाटर के वह दाल देंगे इसमें और अच्छे से इसको हिला देंगे इसमें थोड़ा पानी दाल कि हम जितना हम टेस्ट के लिए मसाले में पानी दालते हो तर टेस्ट आता है अभी इसको पाच मेट के लिए मैं छोड़ दूए पाच मेट हो गए हम इसको अच्छे से लाऊ ओगा और इसमें मसाले दाल दूए मैंने नम्मक दालना गुल गए तो आप अपने कांट से दाल सकते हो क्यों अपने कांटिंग में कांटिंग से दाल सकते हो मसाले नम्मक और इसका अछ्छे से ला देंगे पूसर यह हो गया हम इसको फिर डग देंगे अच्छे से पाद 10 मेंट के लिए 5-10 मेंट हो गया हम इसको तोड़ा से हिलाईंगे अच्छ से लाइंगे ये जो देख सकते अच्छ लगत अच्छा बना है देख सकते हो माशाल लगत अच्छे से उबल आ रहा है अब इसको हम फिसे पात दस मिड़ के लिए पक देंगे पात दस मेड़ हो गए देख सकते हो जो यह उपर तेल तेल आ जबें करता हे जैसे मेट मेटीर कि टेस्ट बहुत अच्छा थैसे लास में दालेगा झालें संत में लाड़ देंगे हम अच्छे से लाइगी कि अच्छी से थोड़ा सी और सब्सक्राव कर दे तोलब आए अब इसमें हम डालेंगे धनिया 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 धनि कि देख सकते हैं अब इसको में ढाक के रख दूंगी कि अच्छे से पग जाया है इसे पांच मिट के लिए हम ढाक के रगेंगे पांच मिट हो जाएंगा तो देखी किता लजीज बना है